दोस्तो आज भारत और साउथ अफरीका की टीम के बीच सरीस का तीसरा और आखरी T20 मैच खेला जाएगा तो ऐसे मैं दोस्तो जानते हैं कि आज के इस मैच में इन दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 कैसी होगी और दोस्तो जानेंगी आज के मैच में कौन से टीम का पलडा भारी है तो चले दोस्तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं जहाँ दोस्तो इससे पहले इन दोनों ही टीमों के भीज दो T20 मैच खेले जा जुके हैं और वो दोनों ही T20 मैच भारतिय टीम ने चीद कर इस स्रिस को अपने नाम कर लिया है ऐसे में भारतिय टीम आज के मैच में कई नई ख्लाडियों को इस मैच में मौका दे सकती है तो भाई इस मैच में विराट कोली को भी अराम देने की बात चल रही है जहां दूसरी तरफ साउथ अफ्रीका की टीम ये मैच चीतना चाहेगी ताकि वो क्लीन स्विप होने से बच जाए और ऐसे में दोस्तों आप बात करें इन दोनों ही टीमों के बीच आज का ये तीसरा बड़ा मुकाबला होलकर क्रिकर स्टेडियम इंदौर के मैदान पर हेला जाएगा और ये मैच शाम को साथ बज़े शुरू होगा और दोस्तों अब बात करें दोनों ही टीमों की प्लेइंग लेवन की तो पहले बात करें साउथ अफ्रीका की और साउथ अफ्रीका की तरफ से ओपनिंग बल्लेबाची करते हुए वहीं दोस्तों अब बात करें भारतिय टीम की तो भारतिय टीम की तरफ से कप्तान रोही शर्मा और केल रहुल ओपनिंग बल्लेबाची करते दिखाई देंगे वहीं मिडल ओडर में रिशाप पन्त सूरिक कुमार यदव दिनेश कार्तिक अक्सर पतेल और दीपक चोहर मिडल ओडर में बल्लेबाची करते दिखाई देंगे वहीं गेन बिवाजी में रवीच चंदन अश्विन, हर्शल पतेल, अर्शदीप सिंग और मुहम्मद सिराज भारतिय टीम की प्लेइंग 11 का हिसा बनते दिखाई देंगे वहीं दोस्तो भारतिय टीम की प्लेइंग 11 आज के मैच में पूरी तरह बतले भी दिखाई दे सकती है क्योंकि भारतिय टीम इस सिरीस को अपने नाम कर चुकी है और भारतिय टीम अपने खिलाडियों को अराम देना चाहेगी ऐसे में दोस्तो आपको क्या लगता है आज का मैच भारतिय टीम जीत कर साउथ अफरीका को क्लीन स्वीप कर पाएगी कि नहीं आप अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल को सिस्क्राइब करें बगल वाली घंटी को दबाएं क्रिकेट से जुरी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में